यह तस्वीर बिहार के सहरसा जिले की है जान सहर के बीचों 20 सडक किनारे कई परिवार घोंगा बेज कर अपने जीवन को समारते हैं और इनी महादलित परिवारों पर राजनीती की जाती है। तो यह सड़क किनारे बैट कर घोंगा नहीं बेशती यह तस्वीर सरकार की हवा हवाई गोसनाओं की पोल खोल रही है। आज कहने का मतलब हुआ कि आपका सरकार का उदेश है कि समाज के अंतिम पैदान पर जो बसे हुए लोग है वहां तक विकास की किरन पहुंचाना। तो इन्हों को आज घोंगा नहीं बेचना परता, डोका नहीं बेचना परता। आज सरकार इन्हीं लोगों पर राजनित कर रही है। जीतन राम्मा जी इन्हीं लोगों पर राजनित कर रही है। आप देख लिजे नितिश कुमार जी को, नरंद्र मोदी जी को, राम बिलास पासवान जी को, सब इन्हीं लोगों के उपर राजनित करते हैं और इनको इनका विकास नहीं हो रहा है। मिश्चित तौर पर है कि आज अगर ये दसा है इन लोगों की तो सरकार इसके लिए दोसी है आज अगर सरकार इन लोगों पर अगर जरा सब ही महादलित अयोग, महादलित झिसन, महादलित के नाम पर कई तरह की योजनाये हैंily। क्यों नहीं सब का लाब मिल रहा है आज अगर लाब मिलता तो आज रूट पर इन लोग को घोंगा नहीं बेचना पड़ता बांद के धीतर से सौब देर सो किलो मीचर दूर से इन लोग यहां आना है और यहां आ करके घोंगा गेच रहा है